दोस्तों नमस्कार, Dipti Electronics में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं Doogesound की ड्राइवर से बनाया हुआ एक 10 इंच Active Subwoofer. और अगर मैं गलत नहीं हुआ तो यूट्यूब में पहली बार मेरे ही चैनल पे आपको ये Active Subwoofer देखने को मिल रहा है। और ये Active Subwoofer बनाने का इच्छा मेरे बहुत दिनों से था और काफ़ी लोगों का डिमांड भी था इस टाइप का एक Active Subwoofer तैयार करने की। और ये मौका मुझे मिला है, इसका जो ऑर्डर मुझे मिला था मिस्टर बजरंग शिवाजी शिंदे सर के पास से, जो पुणे महाराष्ट्र के रहने वाले हैं और वो एक खुद सोनी का टेक्नीशियन है। और मुझे ये गर्व है कि एक सोनी का टेक्नीशियन के पास से मुझे ये ऑर्डर मिला, काम करने का मुझे मौका मिला और आप लोगों की दिखाने का भी मौका मिला। तो दोस्तों चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, इस Active Subwoofer की बैक साइड में चले जाते हैं और इसके सारे डिटेल्स जान लेते हैं। तो दोस्तों हम लोग आ गए हैं इस Active Subwoofer के बैक साइड में, जहाँ पे एम्पलीफायर प्लेट लगा हुआ है subwoofer का। तो इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में थोड़ा जानकारी मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ। ये जो एम्पलीफायर प्लेट इसमें मैं इंस्टॉल किया हूँ, ये Doogesound कंपनी की तरफ से 200 वाट का एक subwoofer एम्पलीफायर प्लेट। और यहाँ पे जो लिखा है input voltage 220 volt to 240 volt, 50 hertz to 60 hertz. यहाँ पे पावर रेटिंग दिया गया है 350 वाट। और यहाँ पे जो कुछ बटन है, यहाँ पे वॉल्यूम का नॉब है और ये फ्रीक्वेंसी का नॉब है। और यहाँ पे एक जीरो डिग्री और एक 180 डिग्री एक डीबी का स्विच है। और यहाँ पे जो चार आरसीए सॉकेट है, ये लाइन इनपुट और आउटपुट करने के लिए दिया गया है। और यहाँ पे जो चार और चार आठ पीस बनाना पिंस देखने को मिल रहा है। यहाँ पे एक लाइन पे हाई लेवल इनपुट होता है और यहाँ से हाई लेवल आउटपुट होता है। और ये इनका पावर स्विच है और ये यहाँ पे एसी इनपुट लेता है और ये टोराइडल ट्रांसफार्मर का नट है। तो इसे पावर देने के लिए कंपनी की तरफ से एक पावर केबल दिया गया है। इस टाइप का एक पावर केबल मिलता है जो ऐसे यहाँ पे इंसर्ट होता है और ये सीधा चला जाता है इलेक्ट्रिक में। और ये पावर स्विच ऑन करते ही यहाँ पे एक रेड कलर का एलईडी लाइट है, ये जलना शुरू हो जाता है। तो आप बात करते हैं आप कैसे इस subwoofer, Active Subwoofer को आप कनेक्ट करेंगे अपने घर में या कोई एम्पलीफायर के साथ। तो इसे दिखाने के लिए मैं यहाँ पे साउंड किंग का एक 2.1 एम्पलीफायर लिया हूँ आप चाहे तो अपने घर में कोई भी एम्पलीफायर है उसी के साथ भी आप ये कनेक्ट कर सकते हैं। मेरे पास ये एम्पलीफायर था तो इसलिए मैं इस एम्पलीफायर से कनेक्ट करके आप लोगों की मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो ये Active Subwoofer चलाने के लिए आप ये आरसीए सॉकेट के माध्यम से ऑडियो सिग्नल इनपुट कर सकते हैं या यहाँ पे हाई लेवल का इनपुट कर सकते हैं। और हाई लेवल क्या है मैं दिखाता हूँ। मान लीजिए कि ये एक कॉर्ड है जो दो वायर के दो प्रांत में यहाँ पे बनाना पिन्स लगे हुए हैं। तो यहाँ पे जो लिखा है हाई लेवल इनपुट, यहाँ पे मैं ब्लैक पे ब्लैक और रेड में रेड, ये हाई लेवल इनपुट आएगा यहाँ पे एम्पलीफायर के बैक साइड में जहाँ स्पीकर आउटपुट हो रहा है। यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे लगा दिया रेड और ब्लैक। ये बैक एम्पलीफायर का बैक साइड का जो ऑप्शन है यहाँ पे लेफ्ट और राइट ये स्टीरियो है और ये एक subwoofer के ऑप्शन है। तो मैंने क्या किया, जो स्पीकर का आउटपुट हो रहा था उस स्पीकर का आउटपुट लेके मैं यहाँ पे हाई लेवल इनपुट में इंसर्ट कर दिया। इसके बाद और एक केबल मैं लूँगा, जिस लाइन पे मैं यहाँ पे हाई लेवल इनपुट किया हूँ उसी के लेफ्ट साइड में मैं यहाँ पे और दो वायर इंसर्ट कर दिया हूँ और ये दो वायर डायरेक्ट जाके पहुँचेगा अपना स्टीरियो जो बॉक्स है स्पीकर बॉक्स उसमें। तो ऐसे मैं एक कनेक्शन करके दिखाया कि एक चैनल का स्पीकर आया, हाई लेवल में इनपुट हुआ और आउटपुट से सीधा ये स्पीकर बॉक्स में चला गया। दूसरे चैनल का भी और एक वायर आएगा, यहाँ पे इनपुट होगा, यहाँ पे डायरेक्ट स्पीकर बॉक्स में आउटपुट हो जाएगा। तो ऐसे क्या होगा, तो ऐसे कनेक्शन करने से ये जो आपका मेन एम्पलीफायर रहेगा, इस एम्पलीफायर में जो मेन वॉल्यूम रहेगा, ये वॉल्यूम ज़्यादा खोलने से Active Subwoofer भी ज़्यादा चलना शुरू हो जाएगा, अपना स्पीकर बॉक्स भी चलेगा। मतलब आपका तीनों बॉक्स एक ही लेवल पे चलेगा और ये एक ही एम्पलीफायर से ऑपरेट हो सकता है। और अगर आप ये कनेक्शन नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डायरेक्ट ऑडियो इनपुट कर सकते हैं, जैसे कि इस एम्पलीफायर के बैक साइड में मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए लाइन इन, लाइन आउट और subwoofer आउट एक ऑप्शन है। तो आप यहाँ से लाइन आउटपुट लेके एक आरसीए जैक या वायर के माध्यम से ये आउटपुट देके यहाँ पे इनपुट कर सकते हैं। तब आपको ये वॉल्यूम और ये फ्रीक्वेंसी दोनों subwoofer के बैक साइड में जाके आपको कंट्रोल करना पड़ेगा। और अगर ये subwoofer के पीछे आप ज़्यादा नहीं जाना चाहते हैं तो आप इसका वॉल्यूम फुल करके और ऐसे स्पीकर के साथ कनेक्ट कीजिए, तो आपको एक ही एम्पलीफायर में दोनों ऑपरेट हो जाएगा। तो ये था इस एम्पलीफायर प्लेट की कुछ जानकारी। और इस एम्पलीफायर की टेक्निकली जो सारे डिटेल्स हैं वो आप लोगों को मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और ये जो कैबिनेट मैं तैयार किया हूँ, इस कैबिनेट का अंदर में क्या क्या मैं सामान यूज़ किया हूँ वो भी सारा मैं आप लोगों को दिखा दूँगा। और फ्रंट में जो मैं Subwoofer यूज़ किया हूँ, ये Doogesound ब्रांड का फोर होम 200 वाट का 10 इंच का एक Subwoofer है। और यहाँ पे दो ईयर ग्लास मैं यूज़ किया हूँ, ये भी Doogesound कंपनी का ही है। और इसका बाहर में जो वॉलपेपर फिनिश किया हूँ, ये काफ़ी हाई क्वालिटी के वॉलपेपर है जो मैट ब्लैक कलर में है। और इसके फ्रंट में आपका एक कपड़े का ग्रिल भी मिलेगा, जो सॉकेट आपको दिख रहा है। ग्रिल मैं अभी यहाँ पे लाया नहीं, तो यहाँ पे एक फ्रंट का ग्रिल भी मिलेगा। और इसके अंदर पूरा Doogesound ब्रांड का एकॉस्टिक एक फोम पूरा लोडेड हुआ है और एक ब्रेसिंग भी मैं किया हूँ इस Subwoofer के अंदर में। और ये Subwoofer का वीडियो मैं दो पार्ट में लाऊंगा। एक पार्ट में मैं इसका सारा डिटेल्स मैं आप लोगों को दिखा दिया और सेकेंड पार्ट में मैंने इसका ये Subwoofer मैं घर में ले जाके साउंड टेस्ट किया था। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा इसका परफॉर्मेंस। इस subwoofer box में से लो एंड लाउड दोनों फ्रीक्वेंसी बहुत ही ज़्यादा मिल रहा था, सुनने को बहुत ही अच्छा लग रहा था इंडोर में। और Subwoofer ज़्यादा तो इंडोर में ही यूज़ होता है, आउटडोर के लिए नहीं है। तो ये अपना घर में बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस दे देगा। अगर आपके पास पुराना कोई भी स्टीरियो एम्पलीफायर है और आप एक Subwoofer लेना चाहते हैं तो इस Active Subwoofer को आप ले सकते हैं और अपना पुराना एम्पलीफायर के साथ कनेक्ट करके आराम से आप लोग Subwoofer का मज़ा ले सकते हैं। और इस Subwoofer के ग्राउंड में मैं दिखा देता हूँ, रबर का लेग लगे हुए हैं और ये शायद 20 से 22 केजी के ऊपर इसका वेट होने वाला है। बहुत ही काफ़ी ज़्यादा वेट है, क्योंकि ये Subwoofer का एक वेट है, कैबिनेट का तो वेट ही है, और बैक साइड में जो एम्पलीफायर प्लेट है उसका भी बहुत ज़्यादा वेट ही है, क्योंकि यहाँ पे टोराइडल ट्रांसफार्मर लगे हुए हैं और यहाँ पे चार ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं जो 1943 एंड 5200 ट्रांजिस्टर इसके अंदर लगा हुआ है। और इसका डिटेल्स भी मैं दिखाऊंगा कि सर्किट बोर्ड में क्या-क्या सामान लगा हुआ है। तो दोस्तों, अगर आप लोगों की इस टाइप की Active Subwoofer Enclosure या कंप्लीट Active Subwoofer box की ज़रूरत है तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं All India Delivery करता हूं और कस्टमाइज कैबिनेट तैयार करता हूं। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरा डिटेल्स मिल जाएगा, आप वहां से कांटेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो एक लाइक कीजिए, अगर बुरा लगे तो डिसलाइक कर दीजिए। तो मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप लोग स्वस्थ रहिए, सही सलामत रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।